आज काफी सारे लोग वीडियो एडिटिंग में करियर बनाना चाहते हैं लेकिन उनको एक महेंगा लैप्टॉप या पीसी लेना पड़ेगा और फिर हैवी सॉफ्ट्वियर्स का हैंग जहिलना पड़ेगा और सबसे बुरी लगती है ये बात कि जादतर सॉफ्ट्वियर पेड मेंबर्शिप के साथ आते हैं इसलिए आज इस वीडियो में लाया हूँ आपके लिए 10 बेस्ट वीडियो एडिटिंग सॉफ्ट्वियर्स नहीं वेबसाइट जो बिल्कुल फ्री होंगी जिसमें आप अपनी वीडियो रिटिंग अराम से कर सकते हो तो फर्स नमबर पर आती है अंस्क्रीन डॉट कॉम बिल्कुल इस वेबसाइट का इस्तिमाल करके आप अपने पीछे की हर चीज को चेंज कर सकते हो मेरा वो मतलब नहीं था कहने का मतलब है कि बैक्ग्राउंड चेंज कर सकते हो सिंपल सा इंटरफेस है आप अपनी वीडियो अपलोड करो और बैक्ग्राउंड चेंज हो जाएगा या कहलो रिमूव हो जाएगा वैसे तो बिल्कुल फ्री है लेकिन आप चाहो तो इनकी मेंबर्शिप बाई कर सकते हो क्योंकि इनके नकरे तो सॉफ्ट्वेर से भी जादा है पर मिनिट का चार्ज कर रहे हैं सेकिंड नमबर पर आता है व्रिव इस वेबसाइट को बनाने वाला असल में MS Word बना रहा था लेकिन बनाते बनाते वीडियो एरिटर बना दिया इंटरफेस को समझना ब्रेट पर बटर लगाने जितना आसान है क्योंकि MS Word जादतर लोगों ने यूस किया है मेंली ये सॉफ्ट्वेर कैप्शन के लिए बनाये गया है वीडियो में जो बोलते हो ना वो लाइन से जो नीचे लिखी आती है वही पर आप इस पर वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो हम लोगों की एडिटिंग में ट्रिमिंग बहुत रुलाती है है ना पर इसमें कुछ क्लिक्स में आप वीडियो ट्रिम कर सकते हो थर्ड नंबर पर आता है एनी मोटो इसमें आपको इन बिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर मिलता है जिसका आपको एड्वांटेज मिलेगा स्टॉक मीडियाज मिल रहे हैं जो उतने अच्छे तो नहीं लगे पर हाँ ठीक है एडिटिंग टैब काफी सही लगा मुझे क्योंकि इसमें आप काफी सारे एडिटिंग टास्क असानी से कर पाओगे आडियो भी काफी सारे हैं तो सुनकर देख लेना काम आएंगे जिसको कि हम लोग आजकल वीमिय और एडिटर के नाम से जानते हैं यह भी एक वेबसाइट बेस वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेर है काफी हद तक बाकी के सॉफ्टवेर को देखकर ही बनाया गया है पैंप्लेट्स काफी सारे मिलते हैं इसमें टेक्स्ट और ग्राफिक्स में भी काफी वेराइटी है बस एक वाटरमार्क की प्रॉब्लम है जो कि आप इनकी मेंबर्शिप लेकर सॉल्व कर सकते हो लेगन अगर नहीं लेना चाते तो फ्री में इस्टिमाल करो तरीका मैंने थोड़ देर पहले बता दिया है सिंपल सा इंटरफेस है अपनी वीडियो अप्लोड करो म्यूजिक लगाओ और एक स्टाइल चूज करो और वीडियो रेडी फिफ्ट नंबर पर है फ्लिक्सर ये सॉफ्ट्वर मुझे काफी अच्छा लगा आपको भी लगेगा इंटरफेस देखते ही समझ में आ गया कि क्या होने वाला है और ऐसी फील आएगी आपको भी कि इस पर एडिटिंग अराम से की जा सकती है क्योंकि इंटरफेस फिल्मो की तरह manual transitions बना सकते हो और साथ में motion titles भी जैसे जैसे आपको यूज करोगे आपको इसकी importance का पता चल जाएगा और इनकी premium membership भी काफी reasonable है तो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो जाकर purchase कर लेना otherwise free में यूज करो next and sixth website is clipchamp इसका भी इंटरफेस असानी से समझा जाएगा और features म ही मिलेंगे ऐसे समझ लो कि शादी में लड़की के साथ दहेज भी मिल रहा है काफी सारी शेप्स हैं green screen के भी काफी effects है और color grading भी हो जाएगी तो दिक्कत क्या है फिर कुछ रह गया नहीं seven number पर है cap wing अच्छा interface इसका भी असान है लेकिन advanced level का भी है तो कई बार समझने में दिक्कत आ सकती है आप यहां पर काफी सारे बड़े बड़े features यूज कर सकते हो जो आपको काफी अच्छे software में देखने को मिलते हैं और यह कुछ जादा बोल दिया मैंने अच्छी वाद त ले लेना अगला eight number पर आता है klidio.com नाम से भले ही अजीब है लेकिन काफी advanced level की editing आप इस पर कर पाओगे मतलब कि दिखने में तो आपको काफी basic सा लगेगा लेकिन है काफी advanced और इसकी तारीफ तो मैं क्या ही करूं क्योंकि basic से advanced level तक आता है तो यह सब आपको use करते करते पता चलेगा कि क्या यह आपके काम का है या नहीं वैसे तो बिल्कुल free है लेकिन अगर आप इसे और अच्छे से use करना चाहते हो तो इनकी paint membership भी ले सकते हो लेकिन पहले इसको use करना और उसके बाद अगर समझ में आये तो ही membership लेना 9th number पर है v.io आई ओ से ही समझ में आ गया कि AI के जल्वे मिलने वाले हैं यहां पर और मिल भी रहे हैं इंटरफेस इसका भी आसान है साथ में आपको आवाज बदलने वाले tools भी मिलते हैं इसमें मुझे personally filters इसके काफी अच्छे लगे और इसके अलावा भी आप इसमें हर तरह की video rating आराम से कर पाओगे free भी है paid भी है तो चाहो तो paid membership ले सकते हो और समझ नहीं आता तो free use कर सकते हो इसी के साथ में 10th number पर है video candy इसकी easiness की तो बात ही क्या करूं क्योंकि आते के साथ ही video rating हो जाएगी total तीन settings available है scene settings trim और crop और इनी तीनों में ही सारे features दिये हुए है platform को जादा intense नही करा गया एक दुसरे से पर ऐसा नहीं है इसकी main website पर आपको काफी सारे features मिल जाएंगे जहां पर आप अपनी video compress कर सकते हो audio भी compress कर सकते हो video editor अभी जल्दी में add हुआ है trimming merging resize वगेरा का भी काम हो जाएगा मतलब कि overall अगर आप इस website को visit करोगे तो आपको पता चलेगा कि सारे ही features मिल रहे हैं बट सबको अलग अलग रखा गया है तो आप इसमें काइद से तो एक एक करके भी video editing कर सकते हो step by step तो चलो मुझे आपको बताने थे 10 best video editing software नहीं website जो मैं आपको बता दी बाकि आपको कैसा लगा वीडियो मुझे comments करके जरूर बताना और इन में से कोई भी platform आप यूज कर रहे हो या आप करने वाले हो तो वो भी आप बता सकते हो और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो वो भी नीचे comments में पूछ सकते हो बाकि चलो यही था कुछ आज का वीडियो मिलेंगे आपसे और किसी अच्छी interesting informative वीडियो के अंदर तब तक के लिए बाई